Facebook email ID change kaise kare. यहाँ पर आपकी दो कंडीशन हो सकती है। पहली कंडीशन ये है कि आपने आज तक facebook में email id ऐड नहीं किया, आप अपने facebook अकाउंट में email id ऐड करना चाहते हो, kaise करेंगे वो तो मैं सिखाने वाला हूँ। बट सेकंड कंडीशन आपकी ये भी हो सकती है, आपने ऑलरेडी email id ऐड कर रखा है, उसको हटा के न्यू ऐड करना है, change करना है। चलिए कोई भी आपकी कंडीशन है, यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको facebook को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप facebook ओपन करते हो, यहाँ पर देखे गए साइड में आपकी प्रोफाइल फोटो आती है, थ्री आइकन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ध्यान रहे यहाँ पर आपकी facebook प्रोफाइल ही लॉगिन होने चाहिए, पेज लॉगिन ना होने चाहिए, प्रोफाइल में ही चेंजिंग कर पाओगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखो सबसे ऊपर आ रहा है सेटिंग्स, इस पर आपको क्लिक कर देना है, आप यहाँ पर विजिट कर पाओगे। ऐसा भी हो सकता है कि ये ऑप्शन आपके में ना रहा हो, स्क्रॉल करना है, सबसे नीचे आपको आएगा सेटिंग एंड प्राइवेसी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। Then यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सेटिंग्स लिखा रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो, देखो यहाँ पर लिखा रहा है see more in account centre, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, लिखा रहा है पर्सनल डिटेल्स, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर लिखा है कॉन्टैक्ट इन्फो, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपने ऑलरेडी email id ऐड कर रखा है वो यहाँ पर आपका शो कर रहा होगा। अगर आज तक ऐड नहीं किया तो यहाँ पर कोई भी email id शो नहीं होगा, खाली फ़ोन नंबर शो करेगा। अब बात आती है इस email id की, इसको change करना है, इसको हटाना है, मतलब इसको आप रिमूव करना चाहते हो या रखना चाहते हो, एक और ऐड करना चाहते हो वो भी हो जाएगा, इसको हटाना चाहते हो हट भी जाएगी, और अगर आपने आज तक email ऐड ही नहीं किया ऐड भी कर पाओगे। तो सबसे पहले आपको email को ऐड करना होगा इसमें न्यू वाली जो आप ऐड करने वाले हो। तो क्या करना है, अगर आपने आज तक ऐड नहीं किया वो भी ऐड हो जाएगी, और अगर ऐड कर रखा है इस तरीके से तो न्यू वाली भी ऐड हो जाएगी, इसको हम बाद में हटा देंगे, ठीक है। यहाँ पर सबसे नीचे लिखा रहा है ऐड न्यू कॉन्टैक्ट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो, यहाँ पर लिखा आएगा ऐड email, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब गाइस यहाँ पर एंटर email एड्रेस, जो आप न्यू वाली email id ऐड करने वाले हो वो वाली यहाँ पर आप फिल कर दीजिए। यहाँ पर मैंने न्यू email id फिल कर दिया है, आपने भी कर दिया होगा। Then थोड़ा सा स्क्रॉल करके जिस प्रोफाइल से लिंक करना है facebook की वो सिलेक्ट कर लेना है। Then नीचे नेक्स्ट लिखा आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हो आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस आएगा जिसमें आपको कोड देना होगा। देखो लिखा आ गया है एंटर कंफर्मेशन कोड। तो कंफर्मेशन कोड ये कहाँ पर मिलेगा, आपकी जो email id है, अगर इसी फ़ोन में आपको ऐसे नोटिफिकेशन आ जाएगा, यहाँ पर अभी नहीं आया, वेट कर लेना। अदरवाइज आपको करना क्या है, ऐसे बैक करना है, उसी मोबाइल में आपको जीमेल को ओपन करना है जिसमें वो email id है जो आपने फिल किया है। Then यहाँ पर मेरे को आ गया है, जैसे ही आप जीमेल ओपन करते हो यहाँ पर देखो मेरे को ये वाला मेल आ गया है, आपको भी ऐसा मेल आएगा, इसमें एक कोड होगा ये रहा, इसको आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद बैक करना है, यहीं पर आ जाना है, then यहाँ पर उसको पेस्ट कर देना है, then आपको नेक्स्ट कर देना है। अब आपकी ये वाली email id इसमें ऐड हो गया है। यहाँ पर ये थोड़ा सा लोडिंग लेता है, then आपको क्लोज कर देना है। तो फाइनली गाइज यहाँ पर हमने अपनी न्यू वाली email id ऐड कर लिया है। अगर आपने आज से पहले ऐड ही नहीं किया था तो उनका ऐड हो गया है। बट अब बात आती है जिनका ऑलरेडी ऐड था ये वाला, ये वाला आप हटाना चाहते हो तो kaise हटेगा? सिंपली आपको इस पर ही क्लिक करना होगा, जिसको आप हटाना चाहते हो उस पर ही आपको क्लिक करना है। Then delete email पे क्लिक करके यहाँ पर आपको डिलीट कर देना है। अब यहाँ पर ये आपसे आपकी प्रोफाइल का पासवर्ड मांगेगा, तो यहाँ पर अगर आपको अपने facebook अकाउंट का पासवर्ड नहीं पता है, भूल गए हो, आप ये वाली वीडियो देखिए, इससे देख के पता लगा सकते हो। अदरवाइज आप इस वाली वीडियो को देख के change भी कर सकते हो, दोनों से आपको पासवर्ड मिल जाएगा, कोई सी को भी देख के नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगी दोनों। ठीक है, पासवर्ड पता लगा लिया। अब यहाँ पर आपको पासवर्ड फिल कर देना है, मैं भी कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने पासवर्ड फिल कर दिया है, आपने भी कर दिया है। Then आपको कंटिन्यू कर देना है। अब जैसे ही आप कंटिन्यू करते हो, ये वाली जो आपकी email id है वो डिलीट हो गया है। इस तरीके से न्यू email id add करके और वाली डिलीट कर सकते हो। I hope आप लोगों की समझ में आ गया होगा। वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। वीडियो को लाइक शेयर Comment तो बनता है, साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना।